Hello everyone, welcome to TET Buzzer Academy Abohar Punjab. मैं मिथुन इंदौरा आप सभी का स्वागत करता हूं TET BUZZER के इस प्लेटफॉर्म पर। uh, साथियों, आप सभी को जैसे सब पहले से ही ज्ञात है कि हम जो है समय समय पर आपसे जो है हिंदी साहित्य से संबंधित एमसीक्यू पर जो है विचार विमर्श करते हैं और इन एमसीक्यू को करने का हमारा उद्देश्य यही है कि आपके हिंदी Master Cadre की जो है अच्छी तैयारी हो सके, है ना, और अच्छे प्रश्न आपके लिए तैयार किए जाते हैं ताकि आगामी परीक्षाएं जो हैं उनके लिए आप जो है बिल्कुल भरपूर जो है तैयार हो सकें। तो कुछ प्रश्न जो हमारे जैसे होते हैं कि गत परीक्षाओं में जो प्रश्न आ चुके हैं उन पर भी हमें संदेह होता है कि फिर से कहीं ये हमें देखने को ना मिले, तो कुछ प्रश्न वो भी हम ले लेते हैं और जो हमारे हिंदी साहित्य में हमें लगे कि काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है उन पर भी हर हम जो है विचार विमर्श कर लेते हैं। तो साथियों, अगर आप हिंदी Master Cadre की बिल्कुल बखूबी तैयारी करना चाहते हैं, ठीक है, TET BUZZER Academy के माध्यम से, तो आप जो हमें जो है इन नंबरों के माध्यम से भी संपर्क कर सकते हैं जो नंबर आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। इसके अलावा साथियों, आप सभी को ये भली भांति आप सभी परिचित हैं इस बात से कि पंजाब में जो मास्टर मास्टर मिस्टर कैडर है तो उनकी पोस्टें जो है इक्यालीस सौ इकसठ वैकेंसीज जो है वो आउट हो चुकी हैं। lecturer cadre की पोस्टें हैं हिस्ट्री और पॉलिटिक्स जो कि एक सौ बयालीस और बहत्तर जॉब्स हैं। ईटीटीआई सॉरी ईटीटी कैडर से जो संबंधित है उनाठ सौ चौरानवे, आर्ट एंड क्राफ्ट ढाई सौ और पीटीआई दो हजार, है ना। इन सब में अगर आप किसी से भी संबंधित हैं, चाहे वो ईटीटी है, आर्ट एंड क्राफ्ट है, पीटीआई है, lecturer cadre है या मास्टर मिस्टर है, आप किसी भी वर्ग की तैयारी करना चाहते हैं तो आप जो है अगर ऑनलाइन कोचिंग का माध्यम बनना चाहते हैं, घर बैठे ही तैयारी करना चाहते हैं, तो आप जो है स्क्रीन पर जो आपको नंबर दिखाई दे रहे हैं उन नंबरों के माध्यम से आप हमसे जो है संपर्क कर कर इन इस को, कोचिंग का माध्यम आप बन सकते हैं, ऑनलाइन कोचिंग आप हमसे ले सकते हैं, ठीक है। और आपको जो है इसके लिए बखूबी तैयारी करवाई जाएगी, ठीक है। अब चलते हैं हम हिंदी साहित्य में जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आज हम उस पर विचार विमर्श कर लेते हैं, ठीक है, कि सबसे पहला प्रश्न जो है हमारे समक्ष है वो क्या हमसे कह रहा है और वो किस प्रकार का प्रश्न है। तो आओ हम प्रश्न हल करने का अब जो है प्रयास करते हैं जी, ठीक है। तो कफन कहानी का प्रकाशन काल क्या है हमसे पूछा गया है। जो कफन कहानी है ना उसका प्रकाशन काल क्या है, तो ए 1920, बी 1925, सी 1930 या डी 1936। तो कफन कहानी जो है उसका हमने वो बताना है कि प्रकाशन काल क्या है, तो इसका प्रकाशन काल जो है वो है 1936। तो कफन कहानी मुंशी प्रेमचंद की कहानी है जी, मुंशी प्रेमचंद।
प्रेमचंद की कहानी है कफन। तो 1936 में ये लिखी गई है ना, 1936 में इसका प्रकाशन हुआ, तो ये इनकी अंतिम कहानी भी मानी जाती है। तो डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल राइट आंसर है साथियों। कफन कहानी जो है वो 1936 में प्रकाशित हुई और ये मुंशी प्रेमचंद की कहानी है। और मुंशी प्रेमचंद की अगर आपसे पूछ लिया अंतिम कहानी कौन सी है, तो मुंशी प्रेमचंद की अंतिम कहानी भी जो है कफन है। ठीक है जी, अंतिम कहानी भी कफन मानी जाती है। ठीक है, चलते जी आगे। बहादुर कहानी के लेखक का नाम छाटिए। अब हमने बताना है कि बहादुर कहानी किसके द्वारा रचित रचना है। तो ए उषा प्रियंवदा, ठीक है जी, बी राजेंद्र यादव, ठीक है, सी अमरकांत और डी प्रेमचंद। तो बहादुर कहानी के लेखक कौन है? तो बहादुर कहानी के लेखक जो है वो है अमरकांत। तो सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल राइट आंसर है कि बहादुर कहानी के रचयिता या बहादुर कहानी के लेखक सी ऑप्शन में हमारे पास है अमरकांत। तो अमरकांत हमारा सही उत्तर है, सी ऑप्शन हमारा सही उत्तर है। चलते हैं जी आगे। इनमें से किस लेखक की कहानी का नाम चीफ की दावत है? चीफ की दावत कहानी किसकी है? A Rajendra Yadav, B Bhisham Sahni, C Mohan Rakesh, D आगे। तो चीफ की दावत कहानी किसके द्वारा रचित रचना है? तो चीफ की दावत कहानी जो है हमारे पास है बी ऑप्शन में भीषम साहनी। भीषम साहनी जी की जो ये जो है प्रमुख कहानी है चीफ की दावत। तो हमारा आंसर, सही आंसर जो है बी ऑप्शन है भीषम साहनी, चीफ की दावत। ठीक है जी, बी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। तो चीफ की दावत कहानी में जो है कि एक चीफ होता है, उसकी दावत होती है, है ना। तो जो नायक है वो ये चाहता है कि चीफ कौन है कि पाश्चात्य प्रवृत्ति से है, बाहर से आया हुआ है, है ना। तो वो सोचता है कि हमारी जो संस्कृति है, जो हिंदू हिंदू संस्कृति है, जो भारतीय संस्कृति है, वो उसको तुच्छ मानते हैं बाकायदा उसके मुकाबले जो अंग्रेजी, जो पश्चिम संस्कृति है। ठीक है, तो कहीं ना कहीं नायक जो है वो अपनी बूढ़ी माँ को भी इस बात की समस्या मानता है कि चीफ अगर बूढ़ी माँ को देखेंगे तो वो किस प्रकार का उन्हें अनुभव होगा, किस प्रकार क्या सोचेंगे वो, क्या, क्या हो सकता है वो मेरी पदोन्नति ना करे, है ना। तो इस प्रकार से कहीं ना कहीं भारतीय संस्कृति को उजागर करने का प्रयास किया गया है कि लास्ट में, लास्ट में बिल्कुल जो चीफ जो है उनको भारतीय संस्कृति बहुत पसंद आती है। ठीक है, तो चीफ की दावत काफी अच्छी सुप्रसिद्ध कहानी है भीष्म साहनी जी की। तो बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल राइट आंसर है जी।
भीष्म साहनी की अहम ब्रह्मसिंह कहानी की कथा वस्तु किस काल को व्यक्त करती है? अब हमने बताना है कि भीष्म साहनी जी जो है उनका उनकी जो कहानी है अह ब्रह्मसिंह कहानी जो है वो कथा वस्तु किस काल को जो व्यक्त करती है? ए मुगल काल को, बी भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन को, बी स्वतंत्र भारत को या ईस्ट इंडिया कंपनी के काल को। तो भीष्म साहनी जी की जो कहानी है, ठीक है, भीष्म साहनी की जो कहानी है वो किसको उजागर करती है? तो वो उजागर करती है जी भारतीय स्वतंत्रता भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन काल को। तो बी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। ठीक है जी, चलते हैं जी आगे। निम्न सूचियों को सुमेलित करके उत्तर का चयन दी चयन दी, दिए गए विकल्पों में से कीजिए। तो कहानी है और एक पास, एक एक और हमारे पास कहानी है, दूसरी ओर हमारे पास कहानीकार है। तो पहले जो कहानी है वो है देवव्रत, दूसरी है बड़े भाई साहब, बुद्धू का कांटा, यहां पर कांटा आएगा जी, ठीक है, बुद्धू का कांटा, ठीक है, पर्दा। तो सबसे पहले जो हमारे पास कहानी है वो है देवव्रत। तो देवव्रत कहानी किसके द्वारा रचित है? तो देवव्रत जो कहानी है वो रचित है हमारे पास है प्रसाद, ठीक है, तो ए ऑप्शन हम यहां लगा देंगे, देवव्रत, ठीक है। फिर आता है हमारे पास बड़े भाई साहब। तो बड़े भाई साहब कहानी है प्रेमचंद जी की, तो हम यहां पर जो है बड़े भाई साहब बी में है तो हम यहां पर बी लगा देते हैं, ठीक है। तो बुद्धू का कांटा, तो ये गुलेरी जी की कहानी है, तो यहां हम सी लगा देते हैं कि सी में है बुद्धू का कांटा। डी पर्दा, तो पर्दा हम यशपाल पर पा देते हैं या लगा देते हैं, तो डी ऑप्शन यहां पर हमारा सही, ठीक है। तो इस हिसाब से हमने इनको देखा तो हमारा आंसर ठीक जो है वो है सी ऑप्शन, ठीक है जी। देवव्रत प्रसाद जी की कहानी है, बड़े भाई साहब प्रेमचंद जी की कहानी है, बुद्धू का कांटा गुलेरी जी की कहानी है और पर्दा यशपाल जी की कहानी है। तो इन कोड को देखने पर, इन कहानियों के कहानीकार को देखने पर हमारे पास सी आंसर आया, तो सी आंसर जो है बिल्कुल सही आंसर है। मन्नू भंडारी की किस कहानी पर रजनीगंधा फिल्म बनी? मन्नू भंडारी की किस कहानी पर जो है रजनीगंधा फिल्म बनी है? कौन सी है वो? तीन निगाहों की एक तस्वीर, बंद दरवाजों का साथ, यही सच है, इनमें से नहीं, या इनमें से कोई नहीं, यानी कि तो मन्नू भंडारी के कहानी जो है किस कहानी पर रजनीगंधा फिल्म बनी है? तो रजनीगंधा फिल्म जो बनी है वो बनी है यही सच है। तो यही सच है मन्नू भंडारी जी की कहानी है, इस पर यह फिल्म बनी रजनीगंधा। तो रजनीगंधा फिल्म किस पर बनी? यही सच है। सी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, ठीक है जी, यही सच है, रजनीगंधा, रजनीगंधा फिल्म बनी।
घीसू और माधव प्रेमचंद की किस कहानी के पात्र हैं? घीसू और माधव, अब हमने बताना है कि प्रेमचंद की जो कहानियां हैं ये सारी की सारी प्रेमचंद जी की कहानियां हैं, इनमें से वो कहानी कौन सी है जिसमें घीसू है, माधव है? तो पूस की एक रात, शतरंज के खिलाड़ी, सवा सेर गेहूं और डी कफन। तो घीसू और माधव जो हैं वो जो घीसू और माधव जी जो हैं वो कफन कहानी में है। तो कफन कहानी जो है प्रेमचंद की अंतिम कहानी मानी गई है। तो घीसू और माधव जो है प्रेमचंद की कफन कहानी में है, घीसू और माधव कफन कहानी में है। तो डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल राइट आंसर है, कफन। चंपा और बुद्धगुप्त प्रसाद की किस कहानी के पात्र हैं? चंपा और बुद्धगुप्त, ए ममता कहानी के, बी पुरस्कार कहानी के, सी इंद्रजाल के, डी आकाशदीप के। तो चंपा और बुद्धगुप्त, तो चंपा और बुद्धगुप्त जो है दोनों के दोनों पात्र जो है हमें आकाशदीप कहानी में देखने को मिलते हैं। चंपा और बुद्धगुप्त जो है वो हमें आकाशदीप की कहानी में देखने को मिलते हैं। तो डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल राइट आंसर है, चंपा और बुद्धगुप्त आकाशदीप कहानी में है। ठीक है जी। प्रेम, करुणा, त्याग और बलिदान, प्रेम, करुणा, त्याग और बलिदान किस कहानीकार की कहानियों के विषय हैं? प्रेम, करुणा, त्याग, बलिदान किस कहानीकार की कहानियों के विषय हैं? प्रेमचंद, बी जनेन्द्र, सी प्रसाद और डी अगे। जिसमें प्रेम भी है, करुणा भी है, त्याग भी है और बलिदान भी है। अब तो ये सब जो हमें मिलता है प्रसाद की कहानियों में, क्योंकि प्रसाद की जो कहानियां हैं उसमें प्रेम भी देखने को मिलता है, करुणा भी देखने को मिलती है, प्रेम के लिए त्याग भी देखने को मिलता है, प्रेम के लिए बलिदान भी देखने को मिलता है। तो सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल राइट आंसर है, प्रसाद, यानी कि जयशंकर प्रसाद। सी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर है जी। लोकोक्तियां एवं मुहावरों का सटीक प्रयोग किस कथाकार की भाषा में मिलता है? लोकोक्तियों एवं मुहावरों का सटीक प्रयोग किस कथाकार की भाषा में मिलता है? A Vrindavan Lal Verma, B Premchand, C Yashpal, D Bhagwati Charan Verma. तो किसके जो आ, कथा है, किसकी कथा है जिसमें आ, कथाएं हैं जिसमें कि लोकोक्तियां भी मिलती है, मुहावरे भी देखने को मिलते हैं, तो वो है प्रेमचंद, मुंशी प्रेमचंद। मुंशी प्रेमचंद की लोकोक्तियां मुहावरों का सटीक प्रयोग देखने को मिलता है।
वसीयत कहानी के लेखक इनमें से कौन है? वसीयत कहानी के लेखक कौन माने गए हैं? A Mohan Rakesh, B Agyeya, C Kamleshwar, D Bhagwati Charan Verma. तो कौन है जो कि वसीयत कहानी के लेखक हैं, रचनाकार हैं? तो वसीयत कहानी जिन्होंने लिखी वो है हमारे पास डी ऑप्शन में भगवती चरण वर्मा। भगवती चरण वर्मा बिल्कुल राइट आंसर है जी, ठीक है, डी आंसर बिल्कुल सही आंसर है। वसीयत कहानी के लेखक है भगवती चरण वर्मा। इनमें से कौशिक जी की कहानी कौन सी है? इनमें से कौन सी कौशिक जी की कहानी है? ए ताई, रक्षाबंधन, कर्तव्यवल या उपयुक्त सभी। तो कौशिक जी की कहानियां कौन सी है इसमें? उपयुक्त सभी। विशंबर नाथ शर्मा कौशिक जी ने तहाई, रक्षाबंधन, कर्तव्यवल, ये सभी की सभी तीनों की तीनों कहानियां विशंबर नाथ शर्मा कौशिक जी की हैं। तो डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल राइट आंसर है। इनमें से कौशिक जी की कहानी जो है उपयुक्त सभी हैं। इसी के साथ साथियों, अगर आप जो है हमारे फ्री व्हाट्सएप ग्रुप का हिस्सा बनना चाहते हैं तो आपने बड़ा ही आसान सा काम करना है। आपने सबसे पहला अपना नेम, पेपर, यानी कि जिस पेपर की आप जो हमसे तैयारी करना चाहते हैं ऑनलाइन कोचिंग के माध्यम से घर बैठे ही, तो उस पेपर को आपने टाइप करना है। फिर सिटी, सिटी टाइप करनी है आपने जिस शहर से आप संबंध रखते हैं, चाहे वो गांव है, आपका विलेज है, तो आप उसको भी जो है टाइप कर सकते हैं। टाइप करके आपने जेंडर को टाइप करना है, मेल फीमेल, तत्पश्चात आपने जो है टाइप सब करके आपने जो है इन नंबरों के माध्यम से हमें मैसेज करना है जो आपको नंबर स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं, और आप एक फ्री व्हाट्सएप ग्रुप का हिस्सा बन जाएंगे। इसी के साथ साथियों, अगर आप पंजाबी मास्टर मिस्टर कैडर से हैं, हिंदी मास्टर मिस्टर कैडर से हैं या एसएसटी मास्टर मिस्टर कैडर से हैं, तो आप किसी भी कैडर से अगर आप संबंधित हैं तो आप जो है हमें लाइव, आपके लिए हम जो है लाइव प्लस रिकॉर्डेड क्लासें रखेंगे, ठीक है। आपको कंप्लीट कोर्स जो है, आपको कंप्लीट सिलेबस जो है वो ऑनलाइन कोचिंग के माध्यम से करवाया जाएगा और टॉपिक वाइज थ्योरी भी आपसे डिस्कस की जाएगी। साथ ही साथ आपको टॉपिक वाइज एमसीक्यू भी देखने को मिलेंगे, ठीक है साथियों। आपकी कह लीजिए कि बहुत अच्छी तैयारी करने की जिम्मेवारी वो हमारी होगी, ठीक है। इसी के साथ साथियों, अगर आप जो है जो है कि अकेडमी को ज्वाइन करने से पहले, ऑनलाइन कोचिंग को ज्वाइन करने से पहले अगर आप हमारा कोई डेमो देखना चाहते हैं तो फ्री डेमो देखने के लिए आपको जो है TET BUZZER ऐप को गूगल प्ले स्टोर से इंस्टॉल करना होगा। तत्पश्चात आप हमारा जो है एक डेमो देख सकते हैं और आप अपना निर्णय ले सकते हैं। इस पश्चात हम चलते हैं थर्टीन नंबर क्वेश्चन पर। हमारा तेरह नंबर तेरह नंबर का जो क्वेश्चन है वो हमसे क्या कह रहा है कि निम्न सूचियों को सुमेलित कर सही विकल्प का चयन दिए गए कोड में से करें। यानी कि एक पास आपके पास कहानी है, दूसरे पास कहानीकार है। तो राजा निर्बंसिया, तो ये कहानी किसके द्वारा रचित है? राजा निर्बंसिया। तो राजा निर्बंसिया जो है ये यशपाल जी की कहानी है, हम यहाँ ए लगा देते हैं। अपना अपना भाग्य, अपना अपना भाग्य जनेन्द्र जी, तो यहाँ हम बी लगा देते हैं। खितिन बाबू, तो खितिन बाबू जो है वो कहानी है अगे जी की। खितिन बाबू कहानी किनकी है? तो खितिन बाबू जो कहानी है वो अगे जी की है, तो यहाँ हम सी लगा देते हैं, खितिन बाबू सी लगा देते हैं, ठीक है, अगे, ठीक है। मकरील, तो मकरील कहानी किसकी है? तो वो यशपाल जी की कहानी है, हम यहाँ डी लगा देते हैं। तो इस हिसाब से हमारा जो क्वेश्चन सही आंसर है वो हमारा सही आंसर है साथियों सी ऑप्शन। सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही आंसर है। राजा निर्बंसिया, कमलेश्वर, अपना अपना भाग्य, जनेन्द्र, खितीन बाबू, अगे, मकरील, यशपाल जी की जो है कहानी है, ठीक है। तो सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल राइट आंसर है। चलते हैं जी आगे। नई कहानी जीवन के प्रति एक नया भाव बोध जगाती है, यह कथन किसका है? नई कहानी जो है वो जीवन के प्रति एक नया भाव बोध जगाती है, कथन किस समीक्षक का है? तो ये कथन किस समीक्षक का है? ये ए डॉक्टर नगेंद्र जी का है, बी डॉक्टर नामवर सिंह जी का है, सी आचार्य रामचंद्र शुक्ल का है, या डी विजेंद्र स्नातक जी का है। तो ये कथन किसका है? डॉक्टर नामवर जी का, ठीक है। डॉक्टर नामवर सिंह का जो है ये कथन है, नई कहानी जीवन के प्रति एक नया भाव बोध जगाती है, तो ये कथन जो है नामवर सिंह जी का है। तो बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल राइट आंसर है, ठीक है जी। चलते हैं जी आगे। खोई हुई दिशाएं किस कहानीकार का संकलन है? खोई हुई दिशाएं, A Bhisham Sahni, B Kamleshwar, C Agay या डी महिम सिंह। तो खोई हुई दिशाएं किसकी जो कहानी संकलन है? खोई हुई दिशाएं, तो खोई हुई दिशाएं है कमलेश्वर जी का, कमलेश्वर जी का है। तो ये बिल्कुल सही आंसर है जी, कमलेश्वर जी। खोई हुई दिशाएं किसका कहानी संकलन है? कमलेश्वर जी का। बी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। चक्कर क्लब किस प्रगतिवादी कथाकार का कहानी संग्रह है? चक्कर क्लब, तो चक्कर क्लब किसका है? ए नागार्जुन जी का, बी केदारनाथ जी का, सी यशपाल, डी त्रिलोचन। तो चक्कर क्लब जो है वो यशपाल जी का है। सी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। चक्कर क्लब किस प्रगतिवादी कथाकार का कहानी संग्रह है? तो वो है यशपाल। सी ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर है जी। निम्नलिखित सूचियों को सुमिलित कीजिए। एक पास हमारे पास कहानी आंदोलन है, दूसरे तरफ हमारे पास कहानी प्रवर्तक है। तो सचेतन कहानी किसकी है? तो सचेतन कहानी महीप सिंह की है, तो यहां हम ए लगा देते हैं। समकालीन कहानी किसकी है? तो समकालीन कहानी जो है वो गंगा प्रसाद विमल जी की है, तो यहां हम जो है समकालीन कहानी यहाँ हम बी लगा देते हैं, ठीक है। और अ कहानी किसकी है? तो अ कहानी जो है वो है निर्मल वर्मा जी की, तो हम यहाँ जो है सी लगा देते हैं। समांतर कहानी किसकी है? तो समांतर कहानी जो है कमलेश्वर की है, तो यहाँ हम जो है जो समांतर कहानी डी लगा देते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारा जो उत्तर हुआ वो सी आंसर हुआ, बिल्कुल राइट आंसर हमारा सी आंसर है जी, ठीक है। तो सचेतन कहानी किसकी है? तो सचेतन कहानी जो है वो महीप सिंह की है। समकालीन कहानी किसकी है? तो समकालीन गंगा प्रसाद विमल जी की है। अ कहानी जो है, अ कहानी जो है निर्मल वर्मा की है। समांतर कहानी जो है वो कमलेश्वर जी की, ठीक है। चलते हैं जी आगे। राजा निर्वंशिया और तलाश कहानी का लेखक कौन है? राजा निर्वंशिया और तलाश कहानी का लेखक कौन है? मोहन राकेश ए ऑप्शन में हमारे पास है, बी में हमारे पास है कमलेश्वर, सी में है राजेंद्र यादव और डी में है निर्मल वर्मा। तो राजा निर्वंशिया और तलाश कहानी जो है वो कमलेश्वर की है, तो बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल राइट आंसर है, कमलेश्वर। राजा निर्वंशिया और तलाश कहानी कमलेश्वर की रचना मानी जाती है। निशानियां और दो धारा किस लेखक के कहानी संग्रह के नाम है? निशानियां और दो धारा किस लेखक के कहानी संग्रह के नाम है? तो ए उपेंद्र नाथ अशक, भगवती प्रसाद वाजपेयी, चतुर्सेन शास्त्री, राधिका रमण प्रसाद सिंह। तो किनका है? तो निशानियां और दो धारा, तो निशानियां और दो धारा जो है वो उपेंद्र नाथ अशक जी का है। निशानियां और दो धारा उपेंद्र नाथ अशक जी का माना जाता है कहानी संग्रह। ए ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। शिव प्रसाद सिंह का कहानी संकलन इनमें से कौन सा है? शिव प्रसाद सिंह, ए महुए का पेड़, बी मुर्दा सराय, सी तीन निगाहों की तस्वीर, डी कोई नहीं। तो शिव प्रसाद सिंह का कहानी संकलन इनमें से कौन सा है? तो शिव प्रसाद सिंह का जो कहानी संकलन है वो है मुर्दा सराय। तो बी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, शिव प्रसाद सिंह का है मुर्दा सराय, शिव प्रसाद सिंह का कहानी संकलन माना जाता है। होगी जय होगी जय है पुरुषोत्तम नवीन नामक कहानी की लेखिका कौन है? होगी जय होगी जय ए पुरुषोत्तम नवीन कहानी के लेखिका कौन है? ए सूर्यवाला, बी उषा प्रियवंदा, सी मनु भंडारी, डी कृष्णा सोबती। तो ए ऑप्शन में हमारे पास सही आंसर है सूर्यवाला। सूर्यवाला जो है वो होगी जय होगी जय है पुरुषोत्तम नवीन कहानी के लेखिका माने गए हैं, तो ए ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। जीप पर सवार इल्लियां, जीप पर सवार इल्लियां किसकी व्यंग्य रचना है? जीप पर सवार इल्लियां, तो ये किसकी रचना है जी? हरिशंकर परसाई ए ऑप्शन में, बी में के पी सक्सेना, सी में शरद जोशी और रविंद्रनाथ त्यागी। तो जीप पर सवार इल्लियां।